नमस्कार, मैं हूं अमित और दोस्तों जैसे कि हम जानते ही हैं कि Realme की 10 सीरीज़ 17 नवंबर को चाइना में लॉन्च हो रही है और ये हमें बहुत जल्द इंडिया में भी देखने को मिलने वाली है दोस्तों। इनफैक्ट मिस्टर माधव सेठ ऑलरेडी टीज करना भी स्टार्ट कर चुके हैं इस सीरीज़ के बारे में, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दिसंबर के फर्स्ट वीक तक हमें ये इंडिया में भी देखने को मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों लॉन्च से पहले ही इस सीरीज़ की सभी इन्फॉर्मेशन बाहर आ चुके हैं कि कौन कौन से फ़ोन यहाँ पे होने वाले हैं, उनमें क्या फीचर्स होने वाले हैं। इनफैक्ट जो दोस्तों इसका सबसे पॉपुलर फ़ोन होने वाला है realme 10 pro plus, इसके तो जो रियल पिक्चर हैं, जो लाइव इमेजेस हैं, ये भी हमें सामने देखने को मिल रही हैं। तो चलिए दोस्तों फिर आज के इस वीडियो में बात करते हैं कि कौन-कौन से फ़ोन होने वाले हैं, क्या-क्या फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं, क्या आपको इसका वेट करना चाहिए, क्या एक्सपेक्टेड प्राइस हो सकता है, इन सभी के बारे में आज के इस वीडियो में। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। अब दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं कि कौन-कौन से फ़ोन यहाँ पर होने वाले हैं। तो अभी तक जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है दोस्तों उसमें चार फ़ोन सामने आ रहे हैं, Realme 10 4G, Realme 10 5G, Realme 10 Pro और जो सबसे पॉपुलर होने वाला है Realme 10 Pro Plus, जिस पे Realme ज़्यादा फोकस भी कर रहा है और जो सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है वो भी हमें यहीं पे देखने को मिल रही है। अब अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों Realme 10 4G की, तो ये ऑलरेडी ग्लोबली लॉन्च हो चुका है। तो खैर इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास ऑलरेडी है दोस्तों कि कैसा होने वाला है ये फ़ोन। तो चलिए फिर Realme 10 4G से ही स्टार्ट करते हैं और फिर हम जाएंगे आगे की तरफ। तो इस फ़ोन का डिज़ाइन आप देख सकते हैं दोस्तों, एक ग्रेडेड फिनिश के साथ में आपको पॉलीकार्बोनेट बॉडी देखने को मिल रही है। डिज़ाइन दोस्तों अच्छा लग रहा है। बात कर रहा हूँ फ्रंट साइड की, तो यहाँ पर आपको मिलता है एक पंच होल डिस्प्ले जो कि आता है दोस्तों सुपर एमोलेड पैनल के साथ। जी हाँ, यहाँ पे 90 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी यूज़ किया गया है। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों प्रोसेसर की, तो मीडियाटेक का Helio G ninety nine chipset यहाँ पे दिया गया है जो कि लेटेस्ट है, एक फोर जी चिपसेट है। और हाँ, अगर मैं बात कर रहा हूँ कैमरा की, तो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। बाकी वही फीचर्स हैं जो कि Realme के पहले वाले फ़ोन में हम देख चुके हैं, जैसे कि पाँच हज़ार एम एच का बैटरी, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। ग्लोबली इसका प्राइस हालांकि थोड़ा सा ज़्यादा लॉन्च हुआ है, करीब पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, लेकिन इंडिया में अगर यही सेम फ़ोन आता है दोस्तों तो मुझे लगता है कि ये बारह तेरह हज़ार रुपये की प्राइस में लॉन्च हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात कर रहा हूँ Realme 10 5G वाले वेरिएंट की, तो हालांकि ये भी कुछ बहुत ज़्यादा खास नहीं है, क्योंकि इसे आप कह सकते हैं जो Realme 9i 5G आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, कुछ इसी तरीके का फ़ोन आपको दोस्तों Realme 10 5G देखने को मिलने वाला है। इनफैक्ट यहाँ पे परफॉर्मेंस आपको अपग्रेड नहीं बल्कि डाउनग्रेड देखने को मिलने वाला है। जी हाँ, यहाँ पे आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 चिपसेट देखने को मिलेगा। वहीं Realme 9i 5G में दोस्तों मीडियाटेक का डायमेंसिटी 810 चिपसेट दिया गया था। तो परफॉर्मेंस दोस्तों बढ़ने की जगह थोड़ा सा कम आपको देखने को मिलेगा। और इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ बाकी सारी चीज़ों की, फिर चाहे डिज़ाइन की बात की जाए तो वो भी आप देख सकते हैं, ये भी हमें Realme 9i 5G जैसा ही देखने को मिल रहा है। फ्रंट साइड में भी आपको एक वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिलेगा, जहाँ पे आईपीएस पैनल होगा और ये 90 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट यहाँ पे भी दे रहा है। बैटरी पाँच हज़ार एम एच, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट, मतलब वही सारी चीज़ें जो कि आपको वहाँ पे देखने को मिल रही थी। तो Realme 10 5G दोस्तों जो है कुछ ऐसा होने वाला है और ये मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग देखने को नहीं मिल रहा है। इनफैक्ट अगर मैं बात कर रहा हूँ Realme 10 Pro 5G की, तो जो leaks आपको देखने को मिल रहे हैं दोस्तों वो भी दोस्तों हमें Realme 9 Pro 5G से ही देखने को मिल रहे हैं। मतलब बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा Realme 9 Pro और Realme 10 Pro 5G में दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे बताया जा रहा है कि Snapdragon 695 सेटअप को यहाँ पे देखने को मिलेगा। एक आईपीएस पैनल होगा जहाँ पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट दिया जाएगा और यहाँ पर भी आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिलने वाला है। इनफैक्ट जो कैमरा है वो भी आपको 64 मेगापिक्सल का ही देखने को मिलने वाला है, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा दोस्तों। तो खैर अभी तक दोस्तों बहुत ज़्यादा मज़ा नहीं आया आपको Realme 10 सीरीज़ में, क्योंकि 4G की बात कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा लोग एक्साइटेड नहीं होंगे, बहुत ज़्यादा लोग वेट नहीं करेंगे 4G फ़ोन का। लेकिन जो दोनों 5G फ़ोन निकल के आए हैं दोस्तों, ये हमें लगभग वैसे ही फ़ोन देखने को मिल रहे हैं जैसे कि Realme के ऑलरेडी फ़ोन्स अवेलेबल हैं। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे realme 10 Pro Plus की, तो ये बहुत ही एक्साइटिंग होने वाला है, क्योंकि जो फीचर्स अभी तक निकल के आ रहे हैं और जिस प्राइस में दोस्तों ये आ सकता है, डेफिनेटली ये बहुत ही कमाल होने वाला है। और मुझे लगता है कि इस फ़ोन का आपको वेट जरूर करना चाहिए, क्योंकि सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं कि ये फ़ोन आने वाला है कर्व डिस्प्ले के साथ में। खैर यहाँ पर आपने टीजर तो देख ही लिया होगा, लेकिन अब तो दोस्तों यहाँ पे हमें लाइव इमेजेस भी देखने को मिल रही हैं और ये भी मिस्टर माधव सेठ के साथ में। दोस्तों डिज़ाइन की बात करते हैं तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं टीजर भी हमको देखने को मिल रहा है, वीडियो भी हमको देखने को मिल रहा है। तो डिज़ाइन दोस्तों रियर साइड से तो अच्छा लग ही रहा है। इनफैक्ट अगर मैं बात कर रहा हूँ फ्रंट साइड की दोस्तों, तो काफ़ी मॉडर्न लुक के साथ में आपको देखने को मिलेगा। ये कर्व डिस्प्ले के साथ में आ रहा है और इनफैक्ट यहाँ पे जो बेजल्स होने वाली है दोस्तों ये भी काफ़ी कम होगी, 2.33 mm की यहाँ पर हमें बेजल्स देखने को मिलने वाली हैं। तो हाँ, एक कंप्लीट मॉडर्न डिस्प्ले दोस्तों हमें यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। और हाँ, अगर मैं बात कर रहा हूँ डिस्प्ले क्वालिटी की, तो ये भी काफ़ी अमेजिंग होने वाला है, क्योंकि ये आपको मिलेगा एक एमोलेड पैनल के साथ में, जहाँ पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी आपको दिया जाएगा। तो डिस्प्ले में कोई भी कमी नहीं होगी, डिज़ाइन में हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों बात कैमरा की की जाए तो 108 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पे प्राइमरी सेंसर देखने को मिलेगा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर होगा, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी यहाँ पे दिया जाएगा। और हाँ, अगर मैं बात कर रहा हूँ परफॉर्मेंस की, तो वहाँ पे भी ये फ़ोन पीछे नहीं रहने वाला है, क्योंकि ये आने वाला है मीडियाटेक के डायमेंसिटी 1080 चिपसेट के साथ में दोस्तों, जो कि हम जानते हैं कि काफ़ी पावरफुल चिपसेट है और लेटेस्ट है मीडियाटेक की तरफ से। तो हाँ, इसका परफॉर्मेंस भी हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा अगर बात की जाए दोस्तों बैटरी की, तो पाँच हज़ार एम एच का बैटरी होगा और यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि काफ़ी लाइट वेट फ़ोन होगा, 173 ग्राम की वेट के साथ में आपको ये देखने को मिलने वाला है। तो ये फ़ोन दोस्तों काफ़ी एक्साइटिंग लग रहा है। हालांकि हम ऑलरेडी देख चुके हैं दोस्तों कर्व डिस्प्ले वाले फ़ोन, लेकिन जिस प्राइस में दोस्तों एक्सपेक्टेड है कि ये लॉन्च होगा लगभग पच्चीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, उस प्राइस में हमने नहीं देखा है दोस्तों ऐसा डिस्प्ले। इनफैक्ट यहाँ पर जो परफॉर्मेंस होगा वो भी अच्छा होने वाला है, कैमरा क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा होने वाला है। तो मुझे लगता है दोस्तों ये काफ़ी कमाल का होगा। और खैर मैं तो इस फ़ोन का काफ़ी समय से वेट भी कर रहा हूँ और जो leaks हमको देखने को मिल रही हैं, जो इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रही हैं, उससे इसका एक्साइटमेंट और बढ़ गया है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ दोस्तों कि इसका प्राइस लगभग पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास आना चाहिए। बाकी आप बताइएगा कि आप इस फ़ोन के बारे में क्या सोचते हैं, क्या आप इस फ़ोन के लिए एक्साइटेड हैं, क्या आप वेट करना चाहेंगे इस फ़ोन का, आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो बस दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर इसके रिगार्डिंग और कुछ इन्फॉर्मेशन आएगी तो वो भी हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ रहे। और अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों तो लाइक और शेयर कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप ऐसे ही वीडियोज़ और देखना चाहते हैं तो।